दिवास में सुतंत्रता दिवस के उपलक्ष में प्रतिवर्ष नूसार इस वर्ष भी जीला पंचायत के पुर्व अध्यक्ष नरेंद्रे सिंग राजपूत के नेत्रतों में एक भवित रंगा यात्रा दिवास से प्रारम होकर हाट पिपलिया पहुची। इस यात्रा में एक हजार से अधिक चार पईया बाहन शामिल हुए यात्रा का रस्ते भर जगा जगा स्वागत किया गया शाम को यात्रा का समापन हाट पिपलिया की करशी उपच मंडी में सबा की रूप में हुआ जहां पर भुत पुर्व सैनिको शाहिदों की परिजनों व ता प्रच्चात यात्रा को देवास विधायक गायतरी राजे पवार भाजबा जिला अध्यक्ष राजिप खंडलवाल ने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया साती यात्रा सयोजक नरेंदर सिंग राजपुद वार रजत पाल सिंग राजपुद का पुश्माला पहना कर स्वागत किया गया इस अवस्तर पर देवी प्रा अध्यक्ष राजे स्यादो महापोर प्रतिनीदी दुर्गेश अग्रिवाल पुर्व महापोर सुवास शर्मा सवापती रवी जेन महामंत्री मनिस सोलंकी सहित हाट पिपलिया विधायक में बड़ी संक्या में कोठाद नेवरी अरला बदा होते हुए हाट विपलिया नगर पहुंची जहां पर इस्थानी क्रश्य उपच मंडी में तिरंगा यात्रा सवा की रूप में परिवर्तित हो गई है सरप्रथम अतित्यों ने भारत माता की चीतर के समुक दिप प्रजालित किया गया कारेकरम में अतित्यों का स्वागत कर्वा स्वागत भासर रजतपाल सिंग राजपूत ने किया सबी जगे तिरंगा यात्रा निकल रही है और यह देवास से निकलने वाली तिरंगा यात्रा मानिया नरेन सिंग जी राजपूत ताक्यों संकच के हैं वो यहां से लेकर हट्विपलेता कि इस यात्रा को निकाल रहे हैं बड़ी संख्या में युवा जुड़े हुए हैं उनके साथ और इस यात्रा को हरी घंडी देने के लिए शुप कामना है देने के लिए महाराज साब की मूर्ति पे मालयार पर करने के लिए हम लोग सब एकत्रिद हुए थे सभी बज्जों को युवाओं को बहुत बहुत शुप कामना है और नरेन सिंजी को बहुत बहुत बढ़ाई एक सफलतम यात्रा थे दावान है कि नगनिगन की यात्रा में जो शास्किया यात्रा है उसमें भी सम्मिले दो और उसे भी सफल बनाए हम बहुत अच्छा संदेश क्योंकि स्वच्छता अभियान चल रहा है अभी पकवाड़ा चल रहा है तो इसी ये एक बहुत ही संदर संदेश है जो आम जंता को देवास्य वियरोची वभिशक सोनी की रिपोट